हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Cook With Tribha में। आज हम बनाने जा रहे हैं करेले की सब्जी। तो इसे हम इस तरीके से बनाएंगे कि ये कड़वा नहीं लगेगा। तो चलिए बनाते हैं इस रेसिपी को। तो यहाँ पे एक पैन में हम ऑयल गरम कर लेंगे। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा हम उसमें सरसों ऐड कर देंगे और इसे हल्का सा चटकने देंगे। इसके बाद हरी मिर्च ऐड कर देंगे और अब हम यहाँ पे karela ऐड कर देंगे। तो करेले को पहले कट कर लेंगे और इसे नमक पानी में पाँच मिनट के लिए डुबो देंगे। इसके बाद आलू ऐड कर देंगे इसमें। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके हुए पाँच से सात मिनट के लिए कुक कर लेंगे हाई फ्लेम पे। करेले को नमक पानी में डुबाने से उसका कड़वाहट चला जाता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो आप देख सकते हैं karela और आलू अच्छे से fry हो चुका है। तो अब हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। इसके साथ ही इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हल्दी और नमक अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे और टमाटर को भी अच्छे से कुक कर लेंगे जब तक ये पूरा सॉफ्ट ना हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टमाटर भी अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब गैस को बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। इसमें हमने बहुत ही कम मसालों का यूज किया है, तो ये हेल्दी और टेस्टी रेसिपी भी है। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।